नमस्कार आप जूर चुके हैं दानिक टाइम से में रश्मी शर्मा कैमरामन शुमम भगत के साथ धारा 370 और 35 के बाद जो वाईदे किये गए थे कही ना कही वो वाईदे ठंडे बस्ते में हैं बड़े बड़े प्रोजेक्ट की बात की जारी काम भी शुरू हुआ है पर सवाल यह है कि जो मूल सुविदा हैं आम जनता को क्या वो मिल पाई है और साथ ही साथ कहेंगे कि जिस तरह से लगातार स्टेट हुट की मांग को लेकर मिशन स्टेट हुट के तायत सुनील लिंपल जी ने आवाज उठाई थी उसी के चलते स्यासी पार्टियों ने भी उसी रियर्ड में पर चलना शुरू कर दिया नमश्कर आप जूर चुके हैं दानिक शुटाइम समय रश्मी शर्मा कैमरामन शुबंभगत के साथ दुश् लकी के स्टेट हुट का दर्जा मांग वापिस मांग रहे हैं वह कहीपा कि पाकिस्तान ही क्यूंकि देश्बक्ती का सट्टिफ केर्तों भाज़पा की पूरी टीम में ले रखा है यानि अगर जो टीम से बाहर है उनकी पार्टी से बाहर वो सब के सब देश द्रोई हैं जो भास्पा के अंदर है वो सब के सब देश बकता है पर हां जब उनकी पार्टी का कोई दामन थामता है तो जिनको वो कहते थे देश द्रोई वो देश बकत बन जाते हैं चली इनी सार प्रदान मंत्री जी भी कई ना कि जम्मु कश्मीर का रुख करने वाले हैं या यू कहें इलेक्शन करीब हैं चलिए बुलंदवाद जम्मु की हमेशा चाहे अकेले ही उठाए उठाते आ रहे हैं उठाते रहेंगे सुनील लिंपल जी सबसे पहले आपका बहुत-बहुत अपने सवालों का बोचार मेरे पे की है पटारा खोल दिया है जिससे मुझे आज सकत गुसा आ रहा है मेरे जम्मु कश्मीर की एक करोड तीस लाक आवाम को आज पाकिस्तानी होने का इल्जाम लगाया गया आज हम स्पेशल स्टेटस रियासत के दर्जे की मांग अपनी व इसलिम सिक इसाई गुजर बकरवाल चिनाव वैली पीर पंजाल की रियासत को ये हमारी बिरासत हमारी दो सुर साल पूरानी महराजा गुलाब सिंग्जी से लेकर के हरी सिंग्जी तक जिसका विले भारत के साथ हुआ था आज उसकी रियासत को तोड़ करके राष्ट विर पर्टी को जम्मू किश्मीर की अवाम के साथ से माफ़ी मांगनी चाहिए और दूसरा आपने इतना बड़ा इल्जाम हम पर लगा दिया एक भारती जनता पर्टी का मैं नहीं जानता हूँ उन्हें लेकिन आपने कहा कि भारती जनता पर्टी वरकिंग कमेटी का मैंबर और शायद वो एक्स में मिनिस्टर भी तो नहीं रहा है तो यानि के चिनाव वैली पीर पंजाल के लोग और जो डोडा किस्तवार भदरवा पुंश राजोरी जम्मू कठुवा शांबा और जो महराजा हरी सिंग जी ने जो रियासत खूबशूरत रियासत दी थी क्या हम सारे प किनिस को हमने ये आवाज बुलंद की थी जंग का ऐलान किया था कि हम अपने बज़ूर्गों की विरासत जो भारती जंता पार्टी ने हमारी पगड़ी को पाउं तले रोंदा है कुछला है उसे हम सम्मान के साथ वापिस लेके आएंगे और ये इल्जाम हम पे लगाते है अरे इसका मतलब तो ये हुआ कि पार्लीमेंट जब ये इनके परतान मंतरी जी ने ये कहा था कि रियासत का दरजा जमु कश्मीर को दिया जाएगा अमिर शाह ने कहा जमु कश्मीर का बाद जल्यू कर जल्दी किया जाएगा और तमाम इनके नेता जो है तीन सो शांसाद सतर मनिस्टर आए और कहा कि रियासत का दर्जा चुनावों के बाद जल दिया जाएगा और अल्जी साहब ने भी यही कहा कि चुनावों के बाद राज्य का दर्जा दिया जाएगा तो क्या आपके प्रदान मंतरी जी, आपके ग्रैम मंतरी जी, आपके डिफेंस मिनिस्टर जी, भारती जन्ता पार्टी के जो अध्यक्ष, जेपी नड़्डा, जम्मू कश्मीर के दोरे के ओपर आ रहे हैं, जो राज्य के दर्जा की वापसी की बात करते हैं, तो क्या ये सारे के सारे पाकि के ओपर आज खड़ा कर दिया है जी और आप विफल हुए हैं नकाम्याब हुए हैं जम्मु कश्मीर को उसका अधिकार देने के लिए आपने हमारी दियासत को तोड़ा आपने जम्मु कश्मीर को बरबाद कर दिया हमारे बिरोजगार नोजवानों को बरबाद कर दिया हमार दरवार मूव रोक करके वेवपारियों का वेवपार खदम कर दिया आपने जम्मू कश्मीर को निलाम किया है बेचा है हमें गिरवी रखा है और बिना शर्ट के आपने रियल स्टेट वालों को बाहर के देश के लोगों को पूजी पतियों को रियल अपार्टमेंट बनाने के लिए बिना स्टेट सबजेक्ट बिना लीज के और कम दामों के ओपर आप उन्हें रमीने दे रहे हैं और ये सिलसिला रश्मी हम आह भी भरते हैं हो जाते हैं बन्राम ये कतल भी करते हैं कहीं चर्चा नहीं होता और आज अफ्शोष तो मुझे इस बात के ओपर हो रहा है अफ्शोष तो रश्मी मुझे इस बात के ओपर हो रहा है कि आप जम्मों में गोदी मीडिया है भाजपा का जो इन्हें उठाता है और वो हमारी इस मांग को हमें जमू कश्मीर की हवाम को कमजोर बना रहा है इनका बाजपा स्पॉंसर्ड गोदी मीडिया और इनका आईटी सेल देखना हम किस तरह के इनके बयान बाजी हमारे इन कोमेंट्स में आएंगे और उनके तमाम पॉर्टफोलियो जो प्रोफाइल्स होंगी वो लॉक्ड होगी और इनके आईटी सेल बाजपा के जब भी कोई अच्छा कार्य करता है तो उसके खिराफ ये बयान बाजी करना शुरू हो जाते है और यही सिलसिला रश्मी तो इधर उधर की बात ना कर तो ये पूछ इन से बाजपा से ये काफिला कैसे लुटा तो इधर उधर की बात ना कर ये पूछ इन से ये काफिला कब और किस ने लुटा रश्मी ये काफिला पांच अगस 2019 को लुटा ये भारती जन्ता पार्टी ने लूटा और वो लुटने लुटाने बिकने बिकाने का सिलसला जम्मू तो बिक गया लीक वर माफिया के हाथों में शराब के माफिया के हाथों में माइनिंग माफिया के हाथों में पावर प्रोजेक्ट बेच दिये गए बाहर निलाम कर दिये गए और सिलसिला लुटने लुटाने का यहीं खतम नहीं हुआ यह दुबाई तक गया और अलजी मनूर शिना साथ दुबाई के शेखों को बिना स्टेट सब्जेक्ट के बिना लीज के जमीने दे आये हैं और किन शर्टों पे हमें गिर्वी रखता किनождों पे बेचा गया बशागया हमको बताते ही नहीं और किनि शर्टों पर पेचों को नहीं समझ थी नाई स्यासी डाव पेचों में वो पढ़ना चाहती है जो जम्मु कश्मीर के युवां को रोजगार चाहिए डिवेल्मेंट और प्रगती चाहिए जिस तरह से लगातर आप देख रहे हैं बेस्फ सियाफसर के अस्पीरेंस लगातर पर्देशन कर पर बात करें निरेगा की बात करें अभी चलिए थोड़ा सा सकून किया वीडिसी मेंबर्स को थोड़ा 4500 रुपया महावार उनको यह पर मन्त उनको मिलने जा रहा है अभी भी सफाई करमचारी यह नि बात करें अब जिस तरह से कि यहां पर केंडर से मंत्री लोग यहां पर आ रहें नेता गण यहां पर आ रहे हैं यहां का प्रस्तान कर रहे हैं क्या कहेंगे आप उस चीज को किस तरह से देखते हैं क्योंकि पहले हमीशा जी आये ते तो जम्मू में यह जंतक संबोदित किया कि minimum wages act लागू हो चुका है शायद पहली बार भूल चुके लाना वो अब शायद लेकर आए क्यूंकि ना ही यहां पर सफाई करमचारी एक्ट यहां लाग हुआ ना ही यहां पर जो कि मिनिममम वेजिस एक्ट लाग हुआ है आप पर अपर पर्मानेंट नहीं करना चाहते या क्या आपके अगे बाद है सबसे बड़ी बात है जमो कश्मीर केंदरिशासित परदेश है वो कम से कम मिनिममम वेजिस एक्ट लाइए यहां पर यह सबसे बड़ा सवाल है जितने भी अस्ताई करमचारी है डेली वेजर्स हैं हमारे होम गार्ड हैं हर कोई आज सडकों पर है और जब वो निकलते तो बड़ते हैं उनको डंडे बड़ा अच्छा सवाल किया रश्मी आपने और इसी बात को लेकर के सुभाई ही मैंने एक पत्रकार वारता की है और लेटिन गवर्नर मनोज शिनास आपको और जेपी नड़ा जो साथ तारीक को आ रहे हैं उनसे ये कहा है भारती जंता पार्ट चीनने के बाद हमारी द्यासत तोड़ने के बाद हमारा स्टेटर्ड सब्जेक्ट चीनने के बाद जम्मू कश्मीर में जम्मू और कश्मीर में तीस लाख बेरोजगार नوجवान हो गए हैं और अफसोश की बात तो यह है आपने जो मिनिममम वेजीज एक्ट लागू हुआ मिला किसी को? नहीं मिला. तीन सो साथ सतर मनेस्टर दोरा लगा करके चले गए तीन सो सतर कुछ मिला? नहीं मिला. और अब हमने ये कहा हैं इन से कि आप जम्मू कश्मीर को निलाम कर दा, बेच दिया, हर रोज तुगलग की फर्मान जारी कर रहे हैं, पत्वे जारी करते है और निलाम तो आपने शराब की दुकानों को कर दिया, शराब माफिया को कर दिया, लेकिन जब हम अपने मेरे बच्चे बेरोजगार नोजवान, बॉर्डर बाटालियन के बच्चे, C.A.S.F., B.S.F., होम गार्ड, S.P.O., डेंटल सर्जन्स, जितने भी पड़े लिखे, J.K. S.S.B. की आपने पोस्टें विड्रॉब कर ली, पब्लिक सर्विस कमीशन की पोस्टें आपने विड्रॉब कर लिए, और अब जब भी वो मेरे बच्चे जाते हैं सडकों के ओपर अपनी मांगे मनाने के लिए, तो आप उन्हें बालों से पकड़ पकड़ करके, नोच करक है, बारती जनता पार्टी की सरकार ने, बताइए, एक रक्षा मंतरी, राजनाज सिंग ने, दोहजार अठारा में बौर्डर बटालियन की दो बर्तियां करने के लिए कहा, पच्चिस हजार बच्चे सेलेक्ट हो गए, उनको आपने जो फिजिकल क्वालिफाई करके, वो तो आपने लिए नहीं, लेकिन आज से रिश्वी नई दर्ख्वास तो इन्होंने ऑनलाइन लेना शुरू कर दी है, तो मेरे उन बच्चों के साथ बड़ी बे इनसाफी हुई है, थोका हुआ है, और उन बच्चों का जो हाल आपने किया है ना, और आज देखिए, पी अट्रालियन के बच्चों का कोई आफिसर आएगा और उनसे बातचीत करेगा, अरे आफिसर ने क्या मिलना था उनसे, वो तो उनकी तो सारी पोस्ते ही आपने वालिश करके और नई दर्ख्वास्ते मागना शुरू कर दी, नमबर दो, आपने कहा कि गुजर नगर, रूप बादा किया था, उनको भी आपने पका नहीं किया, मिलने भी हमारे बात के ओपर आप उनको बेडिकल कॉलेज गे थे, उनको भी इनसाफ नहीं दिया, क्लाश फोर की भरतियां जो हैं, वो आपने जो पचासी सो पचातर पोस्तें थी, उनमें से पांच हजारी बच्चे मैं पी डी डी के डेली वेजरों को कहूंगा, इनसे चुकना रही है, इनके वादे, मालूम है कैसे होते हैं, पी एमो मंतरी का घहराव करने के लिए, तमाम डेली वेजर गए और उन्हें लाठियों चार्ट से बेरहमी से मारा गया, और जब उन्हें मारा जा रहा था, और हैंडी कैप्ड लोग थे, और उनके 25-25 सालों से नोकरियां कर रहे थे, और वो कह रहे थे, लाठिया मत मारो, हमको को गोली मार दो, हम जीना नहीं चाहते हैं, आप कातिल हैं हमारे परिवारों, यहीं कह रहे थे ना, हमारा परिवार जो बारती जंता पार्टी की वज़े स फाका कशी है, यही बात वो भी बार्डर बटालियन के बच्चे भी कह रहे थे, कि सर पीट पीट के हम जीना नहीं चाहते हैं, हम सियूसाइट कर ले के, हम यह और यहां तक कि बीजेपी वालों का घहरा भी किया, एक मिन, तो आप डेली वेजर जो पीडी डी वाले हैं, र यह बताईए कि बेरोजगार नوجवानों के लिए आपके पास क्या योजना है, नमबर एक, नमबर दो आप, आप यह बताईए कि मेरे तमाम डेली वेजरों को कब पका करेंगे, नमबर तीन, मिनिममम वेज़े तक, मुस्लि हम बात करते हैं, मिनिममम वेज़े, क्यूंकि हम अबीद करते हैं शायद अमीशा जी का आप दो रहा होगा रश्मी आप बड़ी वरिष्ट पत्रकार हैं अच्छा लगता है आप जितने भी हमारे मुख्य मंतरी रहे हैं उनके अपने पत्रकार वाड़ताएं की हैं आप मेरे साथ पांच अगस 2019 के बाद ही मिशन स्टेट पांच अगस 2019 के बाद एक ने जम्मू कश्मीर की तस्वीर दिखाई थी कि तस्वीर अच्छी होगी एक नई तस्वीर उबरकार सामने आएगी उसी के चलते लोगों ने आप लोगों भी उस्तार में सवागत किया था कि वाकिया पर प्रगृती के रास्ते पर आईसासा ज को जो की 30 अक्तूबर 2019 के पहले की जो जितनी भी रकूट्मेंट प्रोसेस सा उसको विड्रॉव कर दिया गया चाहिए एक चिसी के कोर्ट केसी हों कही है चलिए एक तरफ से आधिकार दे रहे हैं आप लोग तो दूसरी तरफ से अधिकार छीन लिया आप लोगों ने आज भी लोग मुझ पर बच्चे जो युवा हैं मास्क पहने पी एच्डी डिग्री ओल्डर और साथ इसद कहेंगे हाइली क्वाइफड एंफिल स्टूडेंट्स पीजी स्टूडेंट्स पोस्ट ग्रेजुशन की जिन्हों ने आज वो शरम के मारे मास्क लगाकर जंता के साम कर रहे हैं और पीस्फुल तरीके से वो मांग अपनी रख रहे हैं और इसके साथ-साथ मैं ये कहना चाहता हूं कि जो डेली वेजर्स को ये पी डी डी वालों को ये कहा है देखिए इन्होंने बिजली की प्राइवटाइजेशन कर दी बिजली के पावर प्रजेक्ट स्टाइरिफकेशन है, आप बताईए कि एक महीने में पूरा करेंगे, दो महीने में उनको भरती करेंगे, या चलिए तymph shelves में बर। लेकिन आपने ऐसा कोई और नहीं किया है, और उस और में अगारा साल के बाद ये बच्चे पक्पे उते हैं, तो उन्हें में क्या हासि य ये एक तरीका है एक साजिश है एजिटेशन फेल करने के लिए और तमाम डेली वेजरों की फेल करने के लिए अब एक एहम मुद्दे की तरफ में आता हूँ आज मैं ये पूछना चाहता हूँ क्योंकि पत्रकारों ने एक सवालों की जड़ी मेरे उपर लगा दी है वो कल से मुझसे पूछते हैं कि मेरी क्या प्रतिक्रिया है तो हमारा ये कहना है कि ये कार्पोरेटर वहां पे जो फाई स्टार होटलों में रुके हुए हैं ये कार्पोरेटर ये जवाब बनती है कि देली में एक तो लेने क्या गए क्या आप इन में से जो बीजे पी के कार्पोर कर चुकी है जिसमें से वो गल्तियां मैं आपको बता देता हूँ क्या ये कार्पोरेटर जो कार्पोरेशन ने ये जो रेजोलूशन पारित किया था कि महराजा हरी सिंग जी के जनम दिन की छुट्टी का ऐलान होना चाहिए क्या ये छुट्टी ले करके वहां से आएंगे हा और साथ में क्या ये कार्पोरेटर ये जो स्मार्ट मीटर जमू में लग रहे हैं जो शराब की दुकाने खुल रही हैं क्या इसको बंद करवा सकेंगे क्या ये जो जमू को निलाम किया गया है बेचा गया है बिना स्टेट सबजेक्ट के बिना डोमी साहिल के और बिना ली करके लाएंगे कि इसमें जितने भी बच्चों को नोक्रियां मिलेंगी हमारे जम्मू किश्मीर के बच्चों को नोक्रियां मिलेंगी तो हम कैसे क्या ये हमारे यहां पे बिजली के किराए पानी के किराए कम करेंगे अरे भाई सो शो रुपया घर गरीब लोगों से आप इक आपकी मानी जाएंगी, क्या आप डेली वेजरों को पका करवा सकोगे, क्या आप बार्डर बटालियन के बच्चे, C.I.S.F., B.S.F. के बच्चे, जो बेरोजगार हैं, उनके लिए कुछ लेके हा सकोगे, अगर आपने जम्मू जब आना है वापिस, तो जम्मू की जनता ये प्रसीक्षन देज़ से, तो ये बाते हैं जिसका सवाल जो है, क्या आप रियास्त का दरजा वापिस ला सकते हैं, क्या जो जम्मू की अवाम और पूरे जम्मू की आज तो एक शब्द भी आ गया है, कि जो पर यहां पर तो कहीं नहीं हमें दिख रहा है, कि पाकिस्तानी लिखा हो सब, आप तो हमेश्व देशवत की की बात करें, पर यह किसने अधिकार देदीआ हैं बास्पा के नेता हो को, बास्पा के करे करतां को, जो भी इस तरह की या तो उनकी कभी कभी जबाने काफी फिसलती हैं, स्लिप आफटंग क cinemat differs झालगई है, काफी बार हुआ है हूँ जी अब ये सवाल उन से जरूर पूछिएगा जो कॉंग्रेस के नेता बाजपा में गए हुए है क्योंकि बाजपा की अपनी भारतिये जनता पार्टी की आइडियालोजी तो रही नहीं ये कॉक्टेल पार्टी बन गई है इसका कॉंग्रेसी करन भी हो गया नेशनल खामियों को गलतियों को छुपा रहा है किस गोदी मीडिया की सरा आप बात करें हैं रश्मी को छोड़के जम्मू किश्मीर के सारे अवाम जानती है वो उस गोदीया मीडिया को पहचान और वो शायद अपने जाती मुफाद के लिए या कोई कुछ मेंबर्स बनना चाहते हों या कोई बहुत से बाते हैं इसमें बाजपा का विस्तार तो लगातर होता चारा बड़ी बड़ा उनका परिवार अरे लोगों को गुम्राख कर रहा है ना आपका गोदी मीडिया हकीकत नहीं सामने ला रहा है बेरोजगार नوجवानों की समर्शिया ने देखी वियोपा काफी पुरानी मांगया और और होमगाड के साथ तो मानेनी परदान मंत्री जी ने वाइदा भी गया था जब वो अधूपुर में आये थे तो अभी तक वह भी गिड़ाये हैं पर डेली वेचर अब तो हवान कर दिया कि आठ तारीकों यह कहना चाहिए आठ तारीकों रव गिराओ ही गिराओ होते रहेंगे तो पर जब काम नहीं करेंगे तो अवाम की आवाज नहीं सुनेंगे वेपारियों की आवाज नहीं सुनेंगे बेरोजगार नوجवानों को आप लाटकी चार्ज करेंगे उनको नोखरी नहीं देंगे और उपर से कहें आप पीस है नर्मेल मेरे महराजा हरी सिंग जी की रियासत के दरजे की वापसी की मांग उनके जनम दिन की छुटी की एलान और उनके बनाए हुए 375 से स्पेशल स्टेटर स्टेट सब्जेक्ट की मांग करना अगर गुना है राष्ट्र विरोधी है तो मैं राष्ट्र विरोधी बनने के लिए त दाख को फिर से ही कठा करेंगे पियो के गिलगित बलटिस्तान जो जम्मू कश्मीर का हिस्सा है उसे जम्मू कश्मीर के नए नक्षे में शामिल करेंगे और जो हमारा 375 से और स्टेट सब्जेक्ट जो आपने कवा बरबाद किया है और बाहर के लोगों को एक इंच जम्म कश्मीर की नहीं लेने देंगे और बाहर के लोगार नोजवानों को जम्मू कश्मीर की सरकारी नोकरी नोकरियों में नहीं जगा देंगे और साथ में हम जम्मू के जो local I.S. IPS officer के A.S. officers हैं उनकी बहाली चाहते हैं जो बाहर के लाए हुए हैं इन्होंने उन्हें वापिस ले जाए हैं या पर गती विदे शुरू है या कुछ लेकर आ रहे हैं जम्मु कश्मीर के युवाओं के लिए जनता के लिए सर्थ देखिए इनकी पूरी की पूरी कोशिश है कि किसी ना किसी तरीके से चोट दर्वाजे से चाहे डिली मीटेशन का दर्वाजा हो उस दर्वाजे के रास्ते से अंदर जाएं ये 370 को हटा नहीं सकते थे ये हमारी रियासत को तोड़ नहीं सकते थे सुन लीजिए ये गैर कान हमारी उश गीता कुरान और बाइबल की तरह हैं, हमारे गरंट साव की तरह थे, जो हमारी हिफाज़त करती है, ठीस स्टेट सब्जेक्ट है, हमारा स्पेशल स्टेटस तीन सो सब्जेक्ट जो इन्हों ने हमसे चीन लिया, दोके के साथ, और शाथ में आप हमारी रियासत को यह वापिस नहीं, यह चाहते हैं कि किसी तरीके से हम अस्पेशल स्टेटस जाना चाहिए, स्टेट सब्जेक्ट खतम होना चाहिए, तब तक भले ही है इनोंने, जबरन ऐसे काले कानून और तुगल की फर्मान फत्वे जारी करके हमें अपना गुलाम बना लिया है, लेकि जब तक ये जम्मो कश्मीर की असंबली में पारिस नहीं होगा ये लागूर नहीं हो सकता और इसलिए ये कोशिश कर रहे है कि जम्मो कश्मीर में लोगों को पैसे का जहांसा देके जागर कोई एडी का जहांसा देके सीवी आई का जहांसा देके और पुलीस का जबरन इस्त तरफ जो हाहाकार मची हुई है वो जाना बड़ाता है और इनको यह समझना चाहिए सोचना चाहिए और मैं अवाम से भी कहूंगा जागरुक हो जाईए आपको खुद अपनी लड़ाई लड़नी पड़ेगी यह हमें निलाम बेचने तवाही और बरबादी के सबाए कुछ नहीं देंगे जाए हिंद जाए भारत दन्यवा सुनील जी हमारे साच जोड़ने के लिजश को हमने यह थे सुनील इंपली मिशन स्टेट हुड के परदान जो लगातार 317-335 के बाद इन्होंने एक ही आवाज उठाई है कि हमें राज्य का दर्जा वापिस मिला कहीना कही लाजों महराजों की पगड़ी का सवाल है और वहीं दुसरी तरफ इनी के रोड मैप पर सियासी पार्टी उने भी आवाज उठाना शुरू करी सियासी पार्टी ने बल्के आम जंता ने भी आवाज उठाना इनके दोरे किसे नहीं है, वो काम चाहते हैं, वो रोजगारी चाहते हैं, रियासत का दर्जा वापिस चाहते हैं, वो अपनी रियासत वापिस चाहते हैं, नहीं अगर ये चीज़ें नहीं मिलती हैं, तो जेपी नड़ा के आने के उपर, और अमिशा जी के आने के उपर, और प्रधानमंत्री जी के आने की लोगों में इतना जोश और उटसकता नहीं है और विशेश तोर पे बेरोजगारों को तो बिलकुल कोई उमीद इनसे नहीं है क्योंकि उमीद यही है कि जैसे कि जेपी नडा जी आने वाले हैं अमीशाज जी आने क्योंकि अमीशाज जी जी रहे हैं आज हम बार बार वही सवाल करते हैं क्योंकि अमीशाज जी की जो कही भी बात कहते हैं पत्थर पर लकी रहे हैं तो वो पत्थर पर लकी रही हम डूड ुद कर लगा में हैं नहीं जारा है यह वह बेखाब रहें यह वह सुनना नहीं चाहरे के आकर जमो कश्मीर के के आप लागां कि डिलाते हैं वह वह कुछान झा मंदिना जाम का इंश्यंता कि है कि किस चाहऀके पर implement je पाकिस्तानी हैं और जरूर मिलेगा सिर्फ जम्मुकश्मीर के हालात समाने हो जाएं तो क्या कहेंगे सवाल या निशान सुनीर शर्मा जी पर खड़ा था कि आपके खुद के नेता भी क्या पाकिस्तानी है जिन्हों मैं ये बात कहीं थी कि mission status का दरजा वापिस मिलेगां कि और साती साथ certificate कि आ भाष्पा के पास है उन्हीं की नेता के बाता कि देश बक्त की सब्स्राइbbles निकत turnaround से पर होते हैं आप सवाह आप से जरूर पूछेंगी सुरील डिमपल जी ने भी पूछा है क्योंकि मिशन स्टेट हूड का यही इन्होंने परचाह शुरू किया था सबसे पहले और उसी रोडमैट को आज तक ही फालो करते हैं कि हमारे राजों महराजों की जो पगड़ी है उनका मान समान वापिस लेना वही की शरط है कि हमें स्टेट रूड का दर्जा जल से जल वापिस मिला जाए अब देखना यह है कि क्या है बाज़पा नेतों के पिटारे में अब केंद्र से दिली से जमूता का सफर क्या टैक कर पाएंगे किस तरह से वो तैक कर पाएं और जिस पिटारे में क्या-क्या निकल कर आता है जमू के युवाओं के लिए जमू कश्मीर के युवाओं के लिए जमू कश्मीर की जन्ता के लिए अब नजरे गड़ाई हुई है उन्हीं के आगमंग पर जिस तरह से हमीशा जी आने वाले जे अब दीजी इस वीडियो को जितना हो सके शेर कीजिए जोड़े रिया से मर्जा अगले अपडेट के लिए जाएं चैपर